बाका में अपने दोस्तों के साथ नए वर्ष के प्रत्थम दिन मंदार के सेर सपाटे गये गणेश दास की लास मंगलवार की सुब मंदार के खाई में इस्तिज जाड़ी में मिलिये जनकारी के अनुसार मेजापूर के कुरों के निवासी ससीबूसर दास का पुत्र 17 वर्षिये गड़ेश दास अपने दोस्तों से मंदार परवत का सैसापाटा करने गया था जहां उसके दोस्तों ने बताया कि पैर फिसलने से मंदार के विप्रित हिस्से में खाई के जाड़ी में गिर जाने से उसकी मौत हो गई इसके बाद इसकी सूचना गड़ेश के परिजुनों ने पुलिस को दी और ग्रामिड भी लगतार उसकी लास तलास कर रहे हैं मंगलवार की सुबा ग्रामिडों ने मंदार के खाई इस तिस जाड़ी को काट कर लास जारी की जहां लापता युवग गड़ेश की लास मिली है गड़ेश अपने चार भाई बेहनों में सबसे छोटा था और इस वर्स मैट्रिक की परिच्छा की तयारी कर रहा था परिवार में सबसे छोटे पुत्र की मौत के बाद उनके घरों में कोहराम मचा हुआ है सबसे बुरा हाल गड़ेश के माता पिता का है पुलिस ने भी लास को कबजे में लेकर पुश्माटम के लिए भेज दिया है